सो पूरी मूवी देखने के बाद मैं यामी गोतन से कहना चाहता हूँ यार मतला देल किटने गुलते हैं सब को जीत लिये हो आप बाकि आर्टिकल 370 मूवी के उपर विस्तार में चल कर बात करें उससे पहले आपको यह पता होना चाहिए कि आर्टिकल 370 की अनुचे 370 था क्या सो आर्टिकल 370 जमूवी इन कस्मिर को इस्पेशल स्टेटस एंड पाउस देता था कि वहाँ का प्राइम मिनिस्टर इंडिया के प्राइम मिनिस्टर से अलग हो वहाँ की कानों बारत की कानों से अलग थे वहाँ की सिटिजासी बारत की सिटिजासी से अलग थी वहाँ का प्लेक इंडियान प्लेक से अलग था सब कुछ इंडियन कॉंसिटिउशन से अलग था मतलब एक ही देश में दो प्राइम निस्टर, दो अलग-अलग लोज चलते थे, भारत के लोगों के पास कोई अधिका नहीं था जमुएन कस्मीर का सिटिजन के लाने का, ना ही भारत की किसी स्टेट में रहने वाले लोग जमुएन कस्मीर में कोई प्रोपर्टी ले सकते थे और माय की Minorities Hindu and Sikh की Reservation की बाद तो छोड़ ही दो तो साथ आप समझी सकते हो कि ये Article 370 की वज़े से कस्मीर देश का सबसे बड़ा Controversal Part क्यों और कीसे बना था और इसी Article की वज़े से कस्मीर पाकिस्तान Occupied कीसे हो गया था और बात का एक एहम और मातवपूर्ने हिस्सा होने के बाद भी वह भारत का हिस्सा नहीं इनफेक्ट दुसरे पडोसी दिस आकर उसे अपना क्लेम कर रहे हैं फिर Article 370 क्या है ये Majority of Audience को पहले से पता होगा बस दुरूर आटी के One-sided videos को देखकर कुद को educated feel करती है फिर इन महात्मा को वीडियो में include नहीं करते नहीं तो मुझ पर भी प्रोपेगेंड़ा फिलाने का step लग जाएगा पर मैं भी कोई यान नहीं बाट रहा वीडियो में अब खुद research करो अपना knowledge बढ़ाओ और जानों की मुद्धा था क्या बाकि Article 370 एक movie है और मैं उसे movie के तरह वीडियो में judge करूँगा तो इसे कितना ज़्यादा real रखा गया और कितना fictionalize किया गया इन्चे जोक्यों पर बात करूँगा फिल्में की synopsis की बात करें तो Article 370 की लागू होने से क्या कुछ वारत की लोगों को और कस्मीर की लोगों को सेहना पड़ा है आया दिन दंगे फसाद हुआ करते थे टेरिरिस्ट में पत्तर बाजी देखने को मिलती थी और वार की लोग इंडियन आर्मी को ही टेरिरिस्ट कहा करते थे उन पर पत्तर बरसाया करते थे और कस्मीरी हिंदू पंडितों के साथ क्या हुआ था उसकी तो बात ही छोड़ दो फिल इन्ही सब चीजों को देखते हुए वारत सरकार ने किस से आर्टिकल 370 को एबोलिस्ट कर दिया यह मुवी उसी रिमूवल के प्रोसीजर को पेजेंट करती है कितना मुश्किल भी क्यू था आर्टिकल 370 को रिमूव करना बाकि इस पुरे प्रीमाइस में काफी सारी चीजों को रियल रखा गया है तो काफी सारी चीजे फिक्शनलाइस की गई है इसमे से बुरहानी और नायको जिस से टेरिरिस्ट को दिखाया गया है वर जमूवीन कस्मिर के पॉर्मर मिनिस्टर्स के नाम रियल रखे गया है बाकि सब कुछ काफी सारे केरिटर्स के नाम चेंज कर दिये गये है मूवी की स्टार्टिंग में अजय देवगन का नेरेटिव सुने को मिलता है जो कि पूर वो प्रदान मत्री सेरे जवाल नाल नेरो जी की आर्टिकल्स दिस सेवेंटी को लागू करने और जमोन कस्मिर में विवात की स्टति सुरू होने वाले घटना करम पर प्रकास डालने का काम करते है मूवी में काफे सारे पोजिटिव पॉइंट्स है इस वैसे कुछ की बात की जाया तो रियल वीडियो फूटिजेस क्लिप्स का यूज किया गया है और मूवी को चेप्टर्स में डिवाइडेट किया गया है और हर एक चेप्टर मूवी की टोन और उसकी थीम को दरसाता है और मूवी मोनोलोक्स और डैलोक्स के तरू काफे कुछ डिलिवर करती है कि कैसे टेरिटिजम को एक दंदा बना कर रखा गया है इसका आजादी है रिलिजन से कोई लेने देना नहीं है अगर अमेरिका पाकिस्तान को अर्बो डोलर भी देता ओसामा बिन लादिन को केच्चर करने के लिए तो पाकिस्तान ओसामा बिन लादिन को पकड़ने का नाटक करता उसे पकड़वाता नहीं ताकि उसकी funding चलती रहे और लोगों को brain worst करना कितना easy हो चुका है कि religion के नाम पर लोगों की बुद्धी ब्रस्ट करो सरकार जो भी नया कानून लेकर आएगी वो तुम्हें तुम्हारे roots से अलग कर देगा ये सब बोलकर किसे लोगों को आतंगवाद ये पत्थरबाज बनाय जाता था कस्मीर में और इसे ही लोग UCC का विरोध भी कर रहे हैं इसका mention भी किया गया है मूवी में और तो और के से जमोईन कस्मीर के हर एक political leader ने अपने पाइदे के लिए कस्मीर और कस्मीरियों का use किया है और दंगे पसाद रुखने का नाम क्यों नहीं लिया करते थे यह सब चीज़े कापी real रखी गई है अगर आप real time में भी वीडियो क्लिप्स देखो यह वाह के political leaders की तो उनके statement आपको सुने को मिलेंगे कि बारत को कोई भी कानून कस्मीर में लागू होने ही नहीं देंगे और जैसे ही कोई नया कानून आता था उसके बनने के बाद ही द सब कुछ काफी अच्छे से दिखाया गया है मूवी के फस्टाप में यामी गौतम के के केरेटर के उपर फोकस किया जाता है इसका नाम होता है जुनी हकसर वो भी कस्मीरी इंदू पंडित और एंटेलिजिस ओफिसर रहती है जोकि आगे चलकर एना ये जोइन करती है और एमो की तरफ से पाउर मिलने के बाद उस पाउर का यूज देश और कस्मीर के भले के लिए करती है इसके कुछ मिसर्स को थ्रिलिंग एकसर्स के साथ दिखाया जाता है फस्टाप में फेल सेकेंड आप से मूवी पूरी तरह से आर्टिकल 370 के रिमौल प्रोसीजर को दिख आया है कि उनके intensus ही evil है यूज की थोड़ा सा stereotype है और real भी क्योंकि real time में काफी सारे journalists और media sources है इनकी news हमें साथ देश के खिलाप ही रहती है अब constant characters की बात करें तो या वी गोतम के लिए वीडियो के स्टाटिक में ही बोल चुका हूँ बंदी को जहाँ पर emotion निकाना वहाँ पर वह इमोसास audience को feel करवा देती है और पूरे बोलिट में यामी ही सिर्फ एक actress है जो काम कर रही है बाकि सारी female या feminist में की brand ambassadors बस time pass कर रही है actors या actresses को अपने काम से जवाब देना चाहिए और वो काम यामी गोतम काफी time से करते हुए आ रही है उन्होंने काफी सारी stand alone solo movies भी की है on the other hand किसे को bikini पेनने से फुरसत नहीं मिलती और दोस्ते movie में विचारी को bikini पेना कर बीच पे चलने के लिए बोल दिया जाता है कियर मुझे इस चीछ से problem नहीं होने चाहिए बाकि प्रियम अनी की बात की जाए तो PMO officer राजिस्वरी जी का रूल किया है इनो और इस रोल का काफे importance है movie में कि केसे उनका character चोटी चोटी चीजों पर भी ध्यान देता है और यह सब देखकर काफी अच्छा लगा और PM अनी जी ने काफे बहतरिन काम किया है वही प्राइम मिनिस्टर की बात की जाया तो उनको play किया है अरुन गोविल सर ने जोकि उन पर देखने को मिलती है काफी अच्छे से play किया गया है और दिखा गया है character को बस accent थोड़ा सा गुजराती रखा गया है बकि हर एक supporting character story में evaluate करता है इसमें से कुछ characters के नाम भी आपको याद रखते है मुवी का background score काफी based है जो climax के sequence को काफी gripping बना देता है और मुवी का climax सच मे epic है उसमें जो सतर सा की मेनत को सिर्फ सपल होते हुए नहीं दिखाया बलकि feel करवा दिया और मुवी की cinematography भी काफी बढ़िया है मुवी के producer अदित धर है वही उरी वाले director तो उनका थोड़ा action sequence में touch से देखने को मिल जाता है पाकि speech के parallel में जो action दिखा जा रहा था वो thrilling तो तो थोड़ा मेर्च मसाला देखने को मिलता है जो कि आप easily notice कर पाऊगे पाकि technical aspects को लेकर creatively well-made movie है जो किसी भी एजेंड या propaganda को push न करते हुए thrilling drama को present करती है मुवी में opponent party का नाम भी नहीं लिया गया नहीं उनकी किसी काली कर्तुसों को बढ़ चड़तर दिखाया मुवी बस एक ही मुद देखे उपर focus करती है और उससे के around revolve करती रहती है बाकी वीडियो की summary देना चाहूं तो यह movie सब के लिए नहीं है नहीं हर तरह की audience इस movie को देखेगी पर मुझे यह movie काफी अच्छे लगी जिसे मैं one time must watch recommend करना चाहूंगा audience को और इसे आप family के साथ भी देख स इसे और amazing videos देखने के लिए चैनल को सब्क्राइब करना मिलते है फिर किसी एक और नीव वीडियो के साथ तिल देन आप एन चैनल पर विजिट करके कुछ प्रीवेस वीडियो को ज़रूर चेक आउट करें जुझ करना मिलते हैं